हलो दोस्तों वेलकम टू एंटिसिबेटेड़ क्लासेज आज हमें जो मैं आपको टॉपिक पढ़ाऊंगा वो क्या नाम है टॉपिक का इंफलेशन इंफलेशन मतलब क्या होता है आपको पता नहीं कैसा अजीव सा टॉपिक का नाम बता दिया कुछ नहीं है, इंफलेशन आपको होता है महंगाई छो आपको बढ़ती है ना जो आपको जो अशेंचल गोड़ते हिसका प्राइस का जब हो बढ़ जाता है ना वह उसके बारे में डिसक्स करना है महंगाई को ही हम Ce होते हैं inflation बोलते हैं मंदब की increasing general price level of goods and services ठीक है तो वो क्या कराएगा आपका inflation कराएगा यानि की जो आपके essential goods and services के जो प्राइज ही होते है ना जब उनका जो दाम होता है essential goods and services का जब वो भड़ जाता ना 60 साल की अगर हम बात करें तो उसे हम क्या बोलते है inflation बोलते हैं मंदब की महगाई बोलते हैं आपका ठीक है तो इसमें यह बताया गया और अभी मैं इसके बाद आपको इसके examples के द्वारा इसको और बहतर clear करूँ आपको किसको inflation को अब हम दोस्तों आगे जान लेते हैं inflation के examples लेते हैं मतलब महाई की जो इक्जामप्लस है ना ठीक है जो आपके दाम भढ़ते हैं साल दर साल inflation में क्या होता कि एक साल का निश्ट निश्ट में इसमें क्या लिए जो साल है साल किसी एक प्राइस के दाम तो यह है अब ऐसे दो जार बात करते हैं जो अब यह है लेटेस्ट यह जो हमारा जो भी गया है इसमें जो गाएं का दूद है कितना रुपी 46 का समझ लिते हैं पेट्रोल आपकी अधिकेट जो 3 रुबे की मिलती थी 1975 में वह कितनी होगे अब 300 रुपे की होगी टिकेट तो ऐसे में आप यहां से क्या देख रहे हैं कि आपकी जो महँगाई है ना बढ रही है दिर दिर दि है ना उसे हम क्या बोलते हैं इन्फलेशन बोलते हैं इन्फलेशन में क्या होता है कि डिक्रीजिंग पर्चेरिंग पावर अव करनंसी घड जाती है लेकिन वह क्या होता है जो जनरल प्राइस का जाम होता है आपका वह भढ़ जाता है मलब की जो 100 रोपे नोट की वैल्यू सब्सक्राइब की वैल्यू कुछ नहीं है तो यह किसमें इसका सारा प्रोसेज आपका इल्फलेशन का अभी हम इसका एक जानेंगे किसका इल्फलेशन का अब दोस्तों एक और एक्जाम्पल देख लेते हैं इन्फलेशन का ठीक है देखो यहां पर क्या है 1975 की अगर बात क हैं तो अगर आप इन दोनों की जोड़ दो इनकी मंटिपलाई करा तो कितना आपको सोना मिल जाएगा उस टाइम पे 1975 में कितना मिल जाता आपको आपको कितना सोना मिलेगा खाली पंद्रा कराम सोना मिलेगा मलब कि आपको डेट टोलाई मिल पाएगा तो इसमें क्या हम देख सकते हैं कि जो आपकी महंगाई दरे हैं वो भड़ रही हैं मलब की जो सो रूंबरे नोट की वैल्यू 1975 में थी ना वो 2019 में बराबर नहीं है खेंगे तो यह किसके ग्जांप्ल्स हो गए इंफ्लेशिय के मलब की महंगाई दरे बहड़ी रही हैं अब हम दोस्तों आगे जाने लेते आपको इंफ्लेशन तो मैंने बता दिया आपको एक्जाम्प्लस पर समझा दिसके हम आपको समझाता हूं डिफलेशन क्या होता है तो क्या है उल्टा है उसका टो डिफलेशन क्या है डिक्रीज इंग डिफलेशन के गोड़ जाता है ना ठीक है हम उसके क्या example समझाता हूं उसके ठीक है देखो सेम वही लिया है अब इसमें यहां पर क्या हो जाता है 2020 में 2019 तक जो प्राइस था वह भड़ रहा था आपका 2020 में आते आते वह प्राइस घर्ड गया देखो यहां पर भाई जो आपका गाएं का दूद्ध था काव मिल था आपका वह 46 से 2020 में कितना हो गया 45 रुबए का हो जाता है सबस्क्रों ठीक है पैट्रोल के दाम आपके 68 है 2019 में अगर वह 66 हो जाता है महला कम हो गया और ऐसी जो सिनीमा डिकेट है वह 300 से कितना हो जाता है 280 हो जाता है ठीक है तो ऐसे में हम क्या देख सकते है कि जो आपकी जनरल प्रफिए चैना है तो यह इसमें पूरा बता गया अब इसके आगे हम और चीज़ें यहलो तो अब दोस्तों को बनाने में किया है राव मैट अपकी आपके एकदम से भड़ जाते हैं तो इसमें तो सरकार भी कुछ नहीं कर सकती वह तो इंटरनेशनल मार्केट पर डिपेंड करता है आपका ऐसी लेवर कॉस्ट है लेवर कॉस्ट एकदम से इंग्रीज हो जाती है तो उसमें किसी पर्टिकलर टेकनोलोजी आपकी वह वह उसम बहते हैं यह पर्टिकलर पृटक्ट में यह सारी चीजह इंग्रीज हो सकती है अभी मैं इसके बाता होगा कॉस्ट पूस्ट के एक्जांप्ल समझाँगा अब हम दोस्तों क्या जान लेते हैं अगहर धर सब्भु ज़ोगुए पीज़ा मैनिफेक्चर है यह बर यूस कोई की बर इसे पास करेगा कौस भर जाती है तो वह जो 400 रुपए का पीजा है वह उसे पीजा मैनिफेक्चर को कितने का पड़ेगा 440 का पड़ेगा तो अगर वह भी अपना मुनाफ़ाइड करेगा पीजा मैनिफेक्चर पीजा बनाने किसे पड़ेगा चार सो पड़ेगा चार सो पड़ेगा यहां दूसरा काम जो पीजा मैनिफेक्चर है वह यह भी कर सकता है कि वह 400 रुपए दाम रख्यों पीजा का लेकिन वह साइस कम कर देगा तो दोस्तों इसमें आप क्या देख सकते हो कि ऐसे में क्या हो रहा है आपकी सब्सक्राइब कर दोस्तों आगे जान लेते हैं डिमांड पुल इंफ्लेशन के बारे में ठीक है तो इसमें क्या है आपका मोर मनी चेजिंग फ्यूर गृट्स मलब इसमें क्या है अगर लोग के बाद सब्सक्राइब ज्यादा पैसा आ जाता है और गोड्स अगर लिमिट पैसा कैसा सकता आपके पास अगर सबस्कों किसी के बाद 20 रुपए हैं अगर वह 20 र से बढ़के 30 र हो आता है डूटू इंक्रीज इन देर सैलरी उसकी सैलरी बढ़ गई 20 से कितनी होगे 30 रुपए हो गई तो एक्स्राइब रुपए है ना तो वह उसे वह मार्केट में सब्सक्राइब है तो उसके बाद कैसा कैसे कैसे हो सकते या तो आघटाथ का रहे हैं वहापका टैक्सरी स् मedor divide या तो वह इंट्रस रेट कम कर दें इंट्रस्त कम होने से क्या होता है और वह आप लोग्त लेंगे लोन ज्यास लेंगे ने तो ज्यादा खर्चा करेंगे कर खरीदेंगे तो यह इसमें बताएगया आप इसमें जैसे मोर मनी ज्यादा पैसा है और लिमिटेट सपलाई यह तब भी जो प्राइस का जो आते हैं तो हमने क्या जाना इसमें और ऐसमें जो इसमें बताएगा इसमें बढ़ती है इसमें जाने लेते हैं जैसे जैसे दस लाग क्रोड की प्रिंटेट करण्सी है हमारी आप सरकार बोलते हैं कि हम क्या करेंगे बारा लाक करोड की जो प्रिंटेट करन्से वह मार्केट में लेके आएंगे आप जो बीस परसेंट की जो भड़ोती हुए ना यह जो पैसा है यह कहां जाएगा यह भी आपका दोस्तों एकनोमी के अंदर यह आएगा तो ऐस क्या जान लेता है थोटा सा िसके बारें ढ低वर आंड जैसे ढर्रे और रहा है और रह्याल है यह मैंने आपको इससे वह पहली वाली वीडिचि वाली वीडियो में आपको मैंने बताया ता यह सारी जिजिज होते हैं क्या होते हैं तो दिस्क्रिप्षिजल में We won आप हो ही जादा पैसा आजाए가 तो यहode क्या करेंगे लोग लोग लेगे तो ज्चाहरशा कर गएगा प्राइजिस का जो दाम होता है तो वह यह इसमें भी क्या आपकी महंगाई जारे आपकी भड़ी रही है अब दोस्तों मैं आपको आगे बताता हूं कैसे जो आपकी महंगाई है कैसे वह आपको प्रभाव डालती है आपके ओपर ठीक है हाओ इंफलेशनिक्स इंपस यूव ठीक है आपखोस करते हैं कि जैसे आपकी जो człowie ementu वा जाता से मलब पसफ और सब्सक्राइब करोल से आहीं कितने की हो जाती है तो ऐसे में में क्या होता है और इन्कम रोफ कितने गार दस परसेंड का है और इंफलेशन कितना है 7% है तो यह आपके लिए दोस्तों खुशी वाली बात है और ऐसे में क्या है आप जैसे समझ लेते हैं कि आपके लिए क्या है यह खुशी वाली बात है आपको हमेशे इसमें ही होना चाहिए अब जैसे समझते हैं कि जैसे अगर आपकी income growth बराबर है inflation जे मलब की अगर income growth 7% है आपकी और inflation कितना है वो भी 7% के महगाई भी इतनी है और income growth भी इतनी है तो ऐसे में आपके लिए यह ज़्यादा खुशी वाली बात भी नहीं है और जैदा वरी वाली बात भी नहीं है तो अगर हम बात कर लाता है अगर आपकी income growth कम है, inflations है मलब की income growth आपकी चार परसंट एंफलेशन साथ परसेंट है इंफलेशन ज्दाए मलब महगाई ज्यादा हो चुकी है और आपकी इंकम ग्रोथ कम है तो आपके लिए दोस्ते खुशी वाली बात बिल्कुल नहीं है तो आपका हमेशा टार्गेट होना चाहिए दोस्तों यहाप हमेशा इस वाले प्रेकिट म समेशा ज्यादा ही रहे तो ये स्मीन बताया है मैंने हैखको कैसे जो आ हमद की म्हेंगाई होती है कैसे आपको लैं डालती कि अपर अब दोस्तों क्या जान लेते हैं आगय देख लेते हैं हाउड rifler $ mh लोन लेने की वह कम हो जाएगी कारण कि जो ज़्यास दर्वें वह जादा है तो लोग क्या करता है वो चाहता है कि आगर लोन ले रहे हैं तो लोन लेने से कतर आते हैं लीडिंग टू लोड इससे क्या होता है है और होजाती है और लोरिय में होजाती है तो ये लैस्ट आले एप दोस्तों क्या जान लेते हैं वह क्या बोलते हैं कि that there is a close link होता है किसकी बीच में money supply जो पैसे की जो सब्लाई होती है और भेंगाई के बीच में बहुत बड़ा क्या है close link है therefore controlling money supply आप जो money की जो supply उसको जो control करना है उससे भी हम क्या control कर सकते हैं जो पैसे की supply को अगर control कर लो ना उससे भी जो आपकी महंगाई दर है ना तो भी वह क्या हो जाएंगी कम हो जाएंगी control हो जाएंगी वह आप से ठीक है तो यह इसमें पताया गया है अब दोस्तों इस वीडियो का last topic समझ लेते हैं core inflation ठीक है इसको जाने लेते हैं इस इसमेंगा यह आपकी इन सारे सेक्टर की अगर हम बात करें excluding the food and fuel sector मदलब क्या है यह इसी महंगा है यह इस वाले सेक्टर में होती है मलब जैसे आपका फूरे फूरे इस वीडियो का last topic आपका I hope दोस्तों जो मैंने वीडियो मनाई है inflation के ओपर महंगाई के ओपर आपको इभी मेरी वीडियो पसंद आए तो आप मेरी वीडियो को like करो subscribe करो मेरे channel को और share करो with अपने family, friend और relative के साथ